बच्चों चैप्टर शुरू करेंगे INDIA_PEOPLE_AND_ECONOMY बुक का POPULATION distribution density growth and composition. ठीक है, चैप्टर नंबर वन है। टर्म वन के अकॉर्डिंग, सिलेबस के अकॉर्डिंग हम अब इसको पढ़ेंगे। चलिए देखते हैं बच्चों, जो पीपल होते हैं किसी भी देश के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होती है वहाँ के लोग, है ना, क्योंकि यही लोग तो हैं जो देश के लिए असेट या लायबिलिटी बन सकते हैं। तो अगर हम POPULATION के बेसिस पे बात करें तो इंडिया वर्ल्ड में सेकंड नंबर पर आता है POPULATION के मामले में, चाइना के बाद। लेकिन ये भी कुछ ही सालों की बात है, उसमें भी हम पीछे कर देंगे, हम 140 करोड़ प्लस हो चुके हैं। बुक के अकॉर्डिंग देखें तो हमारी जो POPULATION थी 2001 में वन, 102 करोड़ थी, ठीक है, 102 करोड़ थी। अगर इंडिया की POPULATION की बात करते हैं, ये इसकी POPULATION अगर हम North America, South America, Australia, इन तीनों कॉन्टिनेंट की POPULATION को जोड़ दें, उनसे भी ज्यादा है हमारी अकेले इंडिया की POPULATION। देखें तो कई बार ज़्यादातर ये आर्ग्यू किया जाता है कि इस तरीके की जो POPULATION होती है वो देश के लिए अच्छी नहीं होती। इनवेरिएबली देखा जाए तो ये प्रेशर को बढ़ा देती है, क्योंकि रिसोर्सेज तो लिमिटेड है, उन लिमिटेड रिसोर्सेज के ऊपर प्रेशर बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये रिस्पॉन्सिबल होती है सोशल इकोनॉमिकल प्रॉब्लम्स के लिए, यानी ये जो POPULATION बढ़ रही है यही POPULATION सोशल और इकोनॉमिकल प्रॉब्लम्स अराइज करती है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर एक चीज याद रखिएगा, यहाँ पर जो क्वेश्चन बन सकता है एमसीक्यू, वो ये भी बन सकता है, which of the following is consequence of higher POPULATION, ठीक है। <clears throat> चलिए देखते हैं बेटा सोर्सेज ऑफ POPULATION डाटा। हमें पता कैसे चलता है कि POPULATION कितनी हो गई, कैसे हो गई। तो POPULATION को काउंट करने के लिए एक सर्वे कराया जाता है जिसको बोलते हैं सेंसस, ठीक है। सेंसस कराया जाता है, जनसंख्या गणना, POPULATION सेंसस। बच्चों ये हमारी इंडिया में 1817 से शुरू हुआ था, 72 से, सॉरी 1872 वाला जो सेंसस था वो पूरी तरीके से मतलब पूरे इंडिया में नहीं कराया गया, है ना, इनकम्प्लीट सेंसस था। और इसके बाद में 1881 में पूरा मतलब पूरी तरीके से, अ, सेंसस कराया गया, तो इसीलिए इसे फर्स्ट कंप्लीट सेंसस बोलते हैं 1818 वाले वन वाले को, और 1872 वाला फर्स्ट सेंसस है। फिर 1881 में एक चार्टर आया, अ, उस समय अंग्रेज थे हमारे यहाँ पर शासन में, तो चार्टर आया कि अब हर 10 साल बाद इंडिया का सेंसस कराया जाएगा इंडिया में। इसी वजह से हर 10 साल बाद इंडिया में सेंसस होता है। 1991, अ, 2001, 2011, 2021, फिर इसके बाद होगा 2031 में, ठीक है। और अभी जो हमारे, अ, उसकी को-, कोविड की वजह से थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया ये वाला सेंसस का वर्क।
डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ POPULATION की बात करते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ POPULATION का मतलब है लोग कहाँ कहाँ फैले हुए हैं। अगर हम बात करें फिगर नंबर 1.1 को एग्जामिन करते हैं, ठीक है बच्चों, फिगर नंबर 1.1 इसको देखिए, ये डॉट मैट्रिक्स मैप है, है ना। इसके बारे में भी हम प्रैक्टिकल में जब पढ़ेंगे तो डॉट मैट्रिक्स के बारे में जानेंगे थीमेटिक मैप्स में कि कैसे मैप्स होते हैं। तो बच्चों ये पर्टिकुलर थीम को दिखा रहा है, POPULATION डिस्ट्रीब्यूशन को दिखा रहा है। आप इसमें देखो उत्तर प्रदेश में कितने ज्यादा डॉट्स लगे हुए हैं, जबकि यहीं पर राजस्थान में देखो डॉट्स कितने दूर दूर हैं, लद्दाख में मतलब जम्मू कश्मीर और लद्दाख में देखो डॉट्स कितने दूर दूर हैं। यहीं पर अगर हम बिहार में चले जाओ तो डॉट्स कितने पास हैं, वेस्ट बंगाल में डॉट्स कितने पास हैं। जबकि अगर हम पेनिनसुला में जाते हैं तो थोड़ा सा मॉडरेट दूरी है, और नॉर्थ ईस्ट में भी डॉट्स बहुत दूर दूर हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमने ये फिगर नंबर 1.1 में देखा कि जो स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन है, यानी जो क्षेत्रीय विभा-, वो इनका डिस्ट्रीब्यूशन हुआ POPULATION का, वो थोड़ा अलग-अलग है। मतलब अलग-अलग का मतलब अनइवन पैटर्न्स हैं, कहीं पर तो POPULATION बहुत ज़्यादा है और कहीं पर POPULATION बहुत कम है। यानी जो परसेंटेज शेयर है POPULATION की कुछ स्टेट्स और टेरिटरीज में देखें, जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, है ना, उत्तर प्रदेश के पास सबसे ज़्यादा POPULATION है, लगभग 22 करोड़ लोग रहते हैं उत्तर प्रदेश में, है ना, यूएसए की POPULATION के लगभग बराबर या उससे थोड़े से ज़्यादा है। और उसके बाद महाराष्ट्र आता है, फिर तीसरे नंबर पे बिहार और चौथे नंबर पे वेस्ट बंगाल आता है POPULATION के बेसिस पर। जबकि कुछ रीजन तो ऐसे हैं जहाँ पे POPULATION बहुत ना के बराबर आती है, है ना। अगर आप बुक के लास्ट में जाओगे और लास्ट में बेटा आप देखोगे तो अपेंडिक्स आई ए दे रखी होगी वन ए, ठीक है, उसमें देखोगे तो उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश, है ना, इसमें तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, राजस्थान, कर्नाटका और गुजरात, ये ऐसे कुछ स्टेट्स हैं जिनके पास इंडिया की 76% POPULATION है, ठीक है। गिन, अगर गिने चुने स्टेट्स के पास 76 है तो बाकी जितने भी सारे हैं उनके पास देखा जाए तो सिर्फ 24% POPULATION है। बच्चों जरा यहाँ पर आते हैं, देखो जरा ये, ये एमसीक्यूज के लिए क्वेश्चन आपके लिए सामने रखे हुए तैयार हैं, ठीक है, बिल्कुल सामने क्वेश्चन तैयार रखे हुए हैं। स्टेट या union territories of large size and large POPULATION, बताओ सबसे लार्ज साइज के हिसाब से सबसे बड़ी, उम, कौन सा है स्टेट? राजस्थान। POPULATION के हिसाब से सबसे बड़ा स्टेट कौन सा है? उत्तर प्रदेश, ठीक है। अब यहाँ पर हमें बताना है साइज भी बड़ा हो और POPULATION भी बड़ी हो, तो महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, साइज भी बड़ा है और स्टेट भी बड़ी है। अब ये कह रहा है कि ऐसा स्टेट बताओ जिसका साइज छोटा बड़ा हो लेकिन POPULATION बहुत कम हो, तो बेटा इसका अगर देखें तो राजस्थान साइज बहुत बड़ा है, POPULATION बहुत कम है। इसी तरीके से यूनियन टेरिटरी में जम्मू एंड कश्मीर साइज बड़ा है, नहीं है जम्मू कश्मीर कह रहा हूँ, लद्दाख, सॉरी जम्मू कश्मीर तो छोटी है, लद्दाख साइज बड़ा है, POPULATION बहुत कम है। इसी तरीके से कह रहा है ऐसे हमें स्टेट बताने हैं जिनका साइज कंपेरेटिवली छोटा है लेकिन इनके पास POPULATION कंपेरेटिवली ज्यादा है। तो ऐसे स्टेट देखेंगे तो हम गोवा देख लें, है ना, केरला देख लें, चलो केरला में तो भी कम है, है ना, आ, गोवा देख लें सबसे पहली बात तो। इसके बाद चले जाते हैं अपने दिल्ली में, टेरिटरी में, तो इसके पास POPULATION बहुत ज़्यादा है। चलिए बच्चों, अगर हम देखेंगे तो इसकी जगह पे कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जिनके पास POPULATION बहुत ही कम है, जैसे जम्मू कश्मीर, इसके पास सिर्फ 1.04% POPULATION है। अरुणाचल प्रदेश, नॉर्थ ईस्ट के तो बच्चों सारे स्टेट्स इसी में आएँगे कम POPULATION में, इसके पास सिर्फ 0.11% है। उत्तराखंड, इसके पास 0.84% है। ठीक है बच्चों, यहाँ पर एक एमसीक्यू आपके पास तैयार हो सकता है, which of the following state है ना हैज the highest POPULATION, या ये बन सकता है which of the following state does not have higher, higher POPULATION, ठीक है, रिलेटिवली हायर POPULATION, तो वो भी बन सकता है। तो याद रखिएगा नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स या ऐसे स्टेट जहाँ पर हिमालय के उस रेंज में आते हैं, ठीक है, जितने भी हिमालय की रेंज में आते हैं, क्योंकि माउंटेन पे लोग ज़्यादा नहीं रह सकते, है ना, वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन वगैरह या फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं होती हैं, एग्रीकल्चर नहीं हो सकता, इसीलिए माउंटेनियस रीजन स्पार्स POPULATION वाली जगह होती हैं। तो याद रखिएगा ये वाले आंसर यहाँ से बन सकते हैं। अगर हम बात करते हैं इस तरीके का जो अनइवन स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन है, है ना, POPULATION का इंडिया में, ये बता क्या बताता है? ये बताता है कि इंडिया की POPULATION का उसके फिजिकल, उसके सोशल, इकोनॉमिकल और हिस्टोरिकल फैक्टर्स के साथ में रिलेशन है। मतलब समझिएगा, POPULATION फिजिकल, जो हमारी फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स है उनके अकॉर्डिंग POPULATION बटी हुई होती है, सोशल इकोनॉमिकल जो कैरेक्टर्स है उनके अकॉर्डिंग POPULATION बटी होती है, या हिस्टोरिकल फैक्टर के अकॉर्डिंग POPULATION ज़्यादा या कम होती है। अगर हम फिजिकल फैक्टर की बात, हाँ बेटा, चलो बेटा अभी देखता हूँ। अगर हम बात करते हैं फिजिकल फैक्टर की, जो फिजिकल फैक्टर के बात, बात की जा रही है तो ये बहुत क्लियर है, ऐसी जगह जहाँ का क्लाइमेट, ठीक है, मॉडरेट होगा, है ना, फेवरेबल होगा, ना ज़्यादा गर्मी ना ज़्यादा ठंड होगी, वहाँ POPULATION ज़्यादा होगी। टेरेन, टेरेन की बात करते हैं, वहाँ की ज़मीन यानी अगर, अगर वहाँ पे प्लेन है, है ना, यहाँ पे प्लेन है और, अ, किसी भी, अ, रिवर का वो वैली है, तो वहाँ POPULATION कंपेरेटिवली ज़्यादा होगी रिवर के बेसिन में। अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर, पानी अगर अच्छा है, पीने लायक अवेलेबल है, फ्रेश वाटर अवेलेबल है, है ना, और इरिगेशन के लिए यूज़ किया जा सकता है, तो वहाँ पे POPULATION कंपेरेटिवली ज़्यादा होगी। ये चीज़ें कुछ ऐसी हैं, ये फिजिकल फैक्टर्स कुछ ऐसे हैं जो कि POPULATION डिस्ट्रीब्यूशन पर असर डालते हैं। तो बच्चों याद रखिएगा, इनमें, इसमें से क्वेश्चन कैसे बन सकता है, which of the following is not the physical factor which POPULATION, ठीक है, इस चीज को थोड़ा सा याद रखिएगा, which of the following is not a physical factor. अब देखते हैं बच्चों इसकी तरह कॉन्सिक्वेंटली इसी तरीके से देखते हैं हम जो नॉर्थ इंडियन प्लेन्स हैं, है ना, इसके परिणाम की वजह से नॉर्थ इंडियन प्लेन्स, डेल्टा या कोस्टल प्लेन्स है, यहाँ पर हायर POPULATION है। क्यों? क्योंकि यहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशन फेवरेबल है, टेरेन सूटेबल है एग्रीकल्चर वगैरह के लिए, और फैक्ट्रीज वगैरह एस्टेब्लिश किया सकते हैं, ट्रांसपोर्ट है और वाटर की अवेलेबिलिटी है, चाहे वो वाटर ट्रांसपोर्टेशन के लिए हो, ड्रिंकिंग के लिए हो, किसी के भी पर्पज से, है ना। इसी वजह से इन रीजन में POPULATION कंपेरेटिवली ज़्यादा पाई जाती है।
लेकिन अगर हम बात करें इंटीरियर डिस्ट्रिक्ट्स की, खासतौर पर सदर्न और सेंट्रल इंडियन स्टेट्स में देखें, या हम हिमालय की तरफ चले जाते हैं या नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की तरफ चले जाए, या राजस्थान यानी वेस्टर्न स्टेट्स में चले जाएँ, राजस्थान में जहाँ पे इरिगेशन डेवलप नहीं है, वहाँ पे चले जाएँ, वहाँ पे POPULATION थोड़ी सी कम होती है, ठीक है, कंपेरेटिवली। लेकिन देखें तो राजस्थान में बेटा जैसे जैसे इरिगेशन का डेवलपमेंट बढ़ता जा रहा है, वहाँ पर मिनरल और एनर्जी रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी बढ़ती जा रही है, कहाँ पर, झारखंड में, है ना, और ट्रांसपोर्टेशन डेवलप किया जा रहा है पेनिनसुलर स्टेट्स में। इन सब की वजह से इन स्टेट्स में मॉडरेट से हाई कॉन्सेंट्रेशन पाया जा रहा है POPULATION का, ठीक है। तो आपसे अगर ये पूछा जाए कि why Rajasthan has moderate type of population distribution, ठीक है, तो उसका आंसर क्या होगा, वहाँ पर development of irrigation facility. Why Jharkhand has moderate population, उसका आंसर क्या होगा, availability of mineral and energy resources, है ना। Why peninsular states have moderate population, तो उसका आंसर क्या होगा, डेवलपमेंटल ऑफ ट्रांसपोर्ट नेटवर्क, ठीक है। इन, ये कुछ ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से इन स्टेट्स में मॉडरेट टाइप की POPULATION डिस्ट्रीब्यूशन पाया जाता है। इसके अलावा अगर हम सोशो इकोनॉमिक और हिस्टोरिकल फैक्टर्स देखें तो वो भी POPULATION डिस्ट्रीब्यूशन पर असर डालते हैं। इसमें अगर हम देखें बच्चों, सबसे इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके से सेटल्ड एग्रीकल्चर का एवोल्यूशन हुआ, कैसे एक ही जगह पर आदमी ने रुककर, लोगों ने रुककर एग्री खेती करनी शुरू करी, है ना, खेती का डेवलपमेंट कैसे कैसे होता चला गया, लोगों ने अपने घर का पैटर्न कैसा बनाया, मतलब रूरल पैटर्न है, पैटर्न है या उसका पैटर्न की बात करें तो किस शेप का है, जैसे स्टार शेप होता है, क्रीसेंट शेप होता है, या वो वो है, आ, उसको बोलते हैं <clears throat> रोड के अलोंग है, है ना। तो इस या काफ़ी कॉम्प्लेक्स होता है जहाँ जहाँ पर हम अर्बन की बात करते हैं, घर पास पास होते हैं, तो ये पैटर्न के ऊपर डिपेंड करता है। ट्रांसपोर्ट नेटवर्क के डेवलपमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। इसके अलावा देखा जाए तो इकोनॉमिकल दो प्रोसेसेस हैं, जैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस हैं जिनके ऊपर हमारा POPULATION डिस्ट्रीब्यूशन डिपेंड करता है। बच्चों एक क्वेश्चन पहले बनता था, अब तो नहीं बनेगा एमसीक्यू में। इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन दोनों एक दूसरे से जुड़ी हुई प्रोसेसेस हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा तो अर्बनाइजेशन भी बढ़ेगा, अर्बनाइजेशन होगा तो इंडस्ट्रियलाइजेशन भी बढ़ेगा। ऐसा ऑब्जर्व किया गया है कि ऐसे रीजन्स जो कि रिवर प्लेन में आते हैं, कोस्टल एरिया में आते हैं इंडिया में, है ना, उनके पास अगर देखा जाए have remained the regions of large population, वहाँ पर अभी भी लार्जर POPULATION कॉन्सेंट्रेशन पाया जाता है। इसके बावजूद भी कि जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनका यूज किया जा रहा है, जैसे लैंड है, वाटर है, इन रीजन में, है ना, चाहे वो डिग्रेडेशन के साइन शो कर रहा हो कि डिग्रेडेशन हो रहा है, लेकिन यहाँ पर जो कॉन्सेंट्रेशन है POPULATION का वो अभी भी हाई है। मतलब जिन रिसोर्सेज की वजह से यहाँ पे POPULATION पहले शुरू में बसी थी वो रिसोर्सेज कम होते जा रहे हैं, लेकिन POPULATION कम नहीं हो रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि बेटा जो अर्ली हिस्ट्री है ह्यूमन सेटलमेंट की, हमारा जो इतिहास है अपने निवास बनाने का, घर बनाने का, और जो डेवलपमेंट है ट्रांसपोर्ट नेटवर्क का इनकी वजह से, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अब घर बन गए, शहर बड़े बड़े हो गए, तो इसलिए वहाँ पे दूसरी तरीके की इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ की जाने लगी, वहाँ पे ट्रांसपोर्ट नेटवर्क बढ़ गया जिसकी वजह से रॉ मटेरियल अब बाहर से भी मंगाए जा सकते हैं। इन सब की वजह से यहाँ पे POPULATION अभी भी हाई है। तो अगर हम दूसरी तरफ देखें तो जो कुछ अर्बन रीजन्स हैं यानी शहरी क्षेत्र हैं, जैसे दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, कोलकाता, बेंगलोर, पुणे, अहमदाबाद, चेन्नई, जयपुर, बच्चों सारे मिलीनियर सिटीज हैं, याद रखिएगा, सबकी POPULATION मिलियन से ज़्यादा है। तो ये ऐसे शहर हैं जिनके पास हाई कंसंट्रेशन ऑफ POPULATION है, जिसका रीज़न क्या है, क्योंकि यहाँ पर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हुआ, यहाँ पर अर्बनाइजेशन हुआ, इसकी वजह से गाँव से लोग निकल निकल कर इन शहरों की तरफ गए नौकरी की तलाश में और इन शहरों में जाकर बसने लगे। इसको बोलते हैं रूरल, रूरल अर्बन माइग्रेशन, ठीक है। तो माइग्रेशन की भी जब हम चैप्टर में पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम उसकी स्ट्रीम्स पढ़ेंगे। तो गाँव से गाँव होती है, गाँव से शहर होती है, शहर से शहर होती है या शहर से गाँव होती है, इस तरीके से चार स्ट्रीम्स पाई जाती हैं। लेकिन शहरों में POPULATION के बढ़ने का जो रीजन है वो है बेटा रूरल अर्बन माइग्रेशन, है ना। ये जो गाँव से शहर की तरफ जाने वाले माइग्रेंट्स होते हैं, इनकी वजह से ही शहर की POPULATION बढ़ती जा रही है। अब बात करते हैं डेंसिटी ऑफ POPULATION की। तो बेटा डेंसिटी ऑफ POPULATION को कैसे निकालते हैं? निकालते हैं total POPULATION, total POPULATION upon area, area in square kilometre, ठीक है, इस तरीके से निकालते हैं। और इसकी डेफिनेशन क्या होती है? डेफिनेशन का मतलब होता है number of persons per unit area is called density, ठीक है। डेंसिटी ऑफ POPULATION का मतलब होता है कितने लोग एक स्क्वायर किलोमीटर एरिया में रह रहे हैं। जैसे मान के चलो बच्चों, यहाँ पर देखो, ये मेरा एक स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, अगर इसके अंदर 400 लोग रह रहे हैं तो ये कहलाएगा बेटा 400 पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर एरिया, है ना। अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो हमारी जो POPULATION डेंसिटी है वो बहुत ही ज़्यादा हाई है वर्ल्ड के कंपैरेटिवली। हमारी इंडिया में 2011 के सर्वे में देखा गया तो 382 पर्सन्स पर स्क्वायर किलोमीटर रहते हैं, ठीक है। <clears throat> इसमें भी हल्के हल्के करके ग्रोथ होती जा रही है। 200 पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर एरिया पहले हमारा 50 साल पहले तक हुआ करता था। इवन जब हम 1951 में आज़ादी के कुछ समय बाद की बात करें, उस समय पे 117 परसेंट पर स्क्वायर किलोमीटर था बस, जो कि आज 382 परसेंट पर स्क्वायर किलोमीटर हो गया है। अगर आप वापस अपेंडिक्स वन ए को देखोगे तो उससे भी आपको पता चल जाएगा कि उसमें spatial variation of POPULATION densities के बारे में भी दे रखा है कि किस तरीके से हमारे देश के कुछ स्टेट्स तो ऐसे हैं जिनके पास POPULATION डेंसिटी बहुत कम है, इवन 17 है अरुणाचल प्रदेश के पास, है ना, सबसे लोएस्ट POPULATION डेंसिटी है अरुणाचल प्रदेश के पास। जबकि वहीं पर अगर हम चले जाएँ दिल्ली के पास में, तो दिल्ली के पास हाईएस्ट POPULATION डेंसिटी है, 11,320 लोग रहते हैं एक स्क्वायर किलोमीटर में। सोचो बच्चों, एक स्क्वायर किलोमीटर में 17 लोग रह रहे हैं, तो वहाँ पर जमीन के ऊपर प्रेशर पड़ेगा?
ना के बराबर। और एक स्क्वायर किलोमीटर में ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोग रह रहे हैं, वहाँ पर प्रेशर पड़ेगा, बहुत ज़्यादा पड़ेगा, ज़मीन जल्दी से डिग्रेड हो जाएगी, रिसोर्सेज बहुत तेज़ी से एक्सप्लॉइट किए जाएँगे और वहाँ पर कई प्रॉब्लम्स ओरिजिनेट होने लगेंगी। अगर हम बात करते हैं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की, है ना, जैसे सॉरी नॉर्दर्न इंडियन स्टेट्स की बात करते हैं पहले। नॉर्दर्न स्टेट्स में देख लें जो बेटा प्लेन वाले रीजन, ठीक है, जो खासतौर पे गंगा गंगेटिक प्लेन्स पर आते हैं, जैसे बिहार हो गया, हाई हायर POPULATION डेंसिटी में आता है, वेस्ट बंगाल हो गया हायर POPULATION डेंसिटी में आता है, उत्तर प्रदेश हो गया हायर POPULATION डेंसिटी में आता है। इन सब में याद रखने की बात है, बिहार के पास सबसे ज्यादा POPULATION डेंसिटी है, ठीक है। पहले ही वेस्ट बंगाल के पास हुआ करती थी, अब ये बिहार के पास है। देखो याद करने की ट्रिक बता रहा हूँ, POPULATION सबसे ज्यादा हमारे पास और POPULATION डेंसिटी सबसे ज्यादा हमारे छोटे भाई के पास, ठीक है। तो हमारा छोटा भाई कौन है? बिहार, पड़ोसी हमारा, ठीक है, ऐसे करके याद रखिएगा। जबकि अगर हम बात करते हैं साउदर्न स्टेट्स की या पेनिनसुलर स्टेट्स की बात करते हैं, जैसे केरला की 860 है, तमिलनाडु की 555 है, ये भी हायर डेंसिटीज हैं पेनिनसुलर स्टेट्स के कंपैरेटिवली। अगर हम चले जाते हैं कुछ स्टेट्स देखें, जैसे असम हो गया, गुजरात, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, झारखंड, उड़ीसा, इन स्टेट्स के पास में मॉडरेट टाइप की डेंसिटीज हैं। और अगर आप जैसे भी हिमालय रीजन में चले जाओगे या डेजर्ट रीजन में चले जाओगे तो वहाँ पे POPULATION डेंसिटी कम हो जाती है, है ना। जैसे अगर आप हिमालय रीजन में नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में चले जाओ, असम को छोड़कर, ठीक है, नॉर्थ ईस्टर्न में असम को छोड़ दो, असम के पास तो मॉडरेट है, बाकी सबके पास में लो डेंसिटीज पाई जाती हैं। जबकि अगर हम यूनियन टेरिटरीज की बात करते हैं तो यूनियन टेरिटरीज में हाई डेंसिटी POPULATION पाई जाती है ज़्यादातर सब में, चाहे वो चंडीगढ़ हो गया, पुडुचेरी हो गया, है ना, चाहे वो हमारा दिल्ली हो गया, यहाँ पर तो सब में ज़्यादा है। दमन एंड दीव, दादर एंड नागर, ये तो कंबाइंड है, है ना, तो यहाँ पर हायर डेंसिटीज है। लेकिन अगर हम चले जाएँ आइलैंड में, ठीक है, या जम्मू कश्मीर या लद्दाख में, क्योंकि वो माउंटेन रीजन में आ रहा है, वो भी यूनियन टेरिटरी है अभी तो हाल फिलहाल में, तो जम्मू कश्मीर, लद्दाख, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, इनकी बात करते हैं तो इनके पास कंपेरेटिवली लो POPULATION डेंसिटी है। जबकि लक्षद्वीप बच्चों एक ऐसी यूनियन टेरिटरी है जो आइलैंड होने के बावजूद भी जीरो परसेंट वहाँ पर वो जंगल है, तो जंगल है ही नहीं तो लोग सारे के सारे वहीं रह रहे होंगे, तो उसके पास हायर POPULATION डेंसिटी है। अगर POPULATION डेंसिटी की बात करते हैं, जिसको हमने अभी इस पैराग्राफ में डिस्कस करा, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेजर है। इसके बेसिस पर हम जान सकते हैं कि ह्यूमन का उसकी लैंड के साथ में कैसा रिलेशन है, ठीक है। <clears throat> इसको और ज्यादा बेटर तरीके से समझने के लिए देख सकते हैं, जितना ह्यूमन लैंड रेशियो ज्यादा होगा उतना POPULATION का प्रेशर जमीन के ऊपर ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि ज्यादा जमीन पे खेती की जा रही होगी। तो फिजियोलॉजिकल या एग्रीकल्चरल जो डेंसिटीज हैं, है ना, ये बताती हैं कि इंडिया में जो एग्रीकल्चर POPULATION है वो भी कितनी ज्यादा है। तो अब बच्चों बात करते हैं कि फिजियोलॉजिकल और एग्रीकल्चरल डेंसिटीज होती क्या है।
ठीक है, जरा ध्यान से देखिएगा फिजियोलॉजिकल डेंसिटी का मतलब क्या होता है। देखो बेटा, फिजियोलॉजिकल डेंसिटी का मतलब होता है हमारे पास जितना कल्टीवेटेड एरिया है, कल्टीवेटेड एरिया है उसके ऊपर टोटल कितनी POPULATION रह रही है, यानी टोटल POPULATION का कितना प्रेशर कल्टीवेटेड एरिया पे पड़ रहा है, ये फिजियोलॉजिकल डेंसिटी कहलाती है। The ratio of total population over cultivation area, net cultivation area. जबकि एग्रीकल्चर डेंसिटी का टोटल POPULATION से कोई लेना देना नहीं होता, इसमें सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चरल POPULATION से लेना देना होता है, ऐसी POPULATION जो एग्रीकल्चरल एक्टिविटी में लगी हुई है, है ना, चाहे उसमें कल्टीवेटर्स हो जाएँ, एग्रीकल्चर लेबर हो जाए या उनके परिवार हो जाए। तो टोटल एग्रीकल्चर POPULATION और नेट कल्टीवेटेड एरिया का जो प्रोपोर्शन होता है वो एग्रीकल्चरल डेंसिटी कहलाती है। ये याद रखिएगा, दोनों एमसीक्यू में पूछा जा सकता है फॉर्मूले के रूप में। जैसे पूछ लिया गया physiological density can be measure, total population upon total area, total population upon net cultivated area, total agricultural population upon net cultivated area, या नन ऑफ दीज, ऐसे करके क्वेश्चन बन सकता है। तो इसके लिए आपको ये फॉर्मूला लर्न करना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, इसके बाद ग्रोथ ऑफ POPULATION पढ़ेंगे नेक्स्ट पार्ट में।